सभी भाइयों को राम राम, स्वागत है हमारे इस वीडियो में। और आज आपको हम दिखा रहे हैं कम्प्लीटली जो भी हमने शुरुआत से लेके आखिरी तक वर्क किया है, उसका सारा ही जो वीडियो या फिर फ़ोटो भी होगा, दोनों मिक्स है। हम कुछ पिक्चर्स वीडियो में से क्रॉप करके लिए हैं और कुछ फ़ोटोज़ है जो पूरा रील बना के इसको अपन ने एक वीडियो के तौर पे कंप्लीट किया है। तो इस पे जो भी आपको दिख रहा है पूरा ही <clears throat> कंप्लीट काम किया हुआ गाड़ी होगा, बाइक होगा, जो भी होगा, दोनों है इसमें। आपको उसमें पूरा ही detailing से वर्क हुआ हुआ दिखेगा। कहीं पर भी आपको किसी चीज़ में ये नहीं लगेगा कि यहाँ पर ये छूट गया है या फिर कुछ रह गया हो। और अगर दिखता हो या फिर कुछ समझ में ऐसा आता हो तो भाई कमेंट ज़रूर कर देना, है ना। तो गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है फिर से एक बार। तो भाई आपको पता ही है हमारे इस वीडियो में वॉशिंग और detailing का वीडियो डलता है और और भी कुछ कुछ डाल देते हैं कभी कभी मूड के हिसाब से, है ना। आप लोग को पसंद आता है तो लाइक कर देना और भाई कमेंट कर देना यार। कमेंट करने से ना ज़्यादा खुशी होता है, पता है। लाइक भले करो चाहे मत करो, कमेंट ज़रूर कर देना भाई। इम्प्रूवमेंट लाओ थोड़ा वीडियो में, क्वालिटी में, या फिर अपना जो काम कर रहे हो उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आओ। ऐसे कुछ भाई कुछ कुछ सजेशन देते रहो, कुछ टिप्स देते रहो, है ना, जिससे कि मेरे को लगे कि चलो भाई लोग अपने साथ में कनेक्टेड हैं। वीडियो तो बहुत सारे लोग देखते हैं पर भाई सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लेना, है ना। क्या पता कभी आपके काम का वीडियो डल जाए। अपन यहाँ पर सिर्फ वॉशिंग का ही नहीं डालते, कभी कुछ छोटा मोटा टिप्स भी देते हैं, कोई बड़ा नहीं, छोटा सा देते हैं। अगर आप रिक्वायर्ड करोगे, जैसे मान के चलो कमेंट किए कि भाई अपने को ये चीज़ समझ में नहीं आया है, आप बता सकते हो क्या, या फिर कुछ ऐसा गाड़ी के बारे में कुछ नॉलेज चाहिए, है ना, तो बिल्कुल हम आपको देंगे, हम बताएंगे कि क्या कैसे करना चाहिए, है ना। और देख ही सकते हो जितने भी गाड़ी हमने काम किया है, मतलब सभी गाड़ियों में फिनिशिंग भाई ए वन रहेगा, है ना। वो उस वर्क में कोई मतलब कमी नहीं नज़र आया, क्योंकि अपन जो काम करते हैं ना भाई उसमें हंड्रेड टेन परसेंट अपन लगाते हैं, फिर जाके जो आउटलुक आता है ना गाड़ी का, गाड़ी हो चाहे बाइक हो जो भी हो, वो अलग लेवल का होता है। तो अगर आप लोगों ने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा detailing का, या फिर अगर कोई सा भी वीडियो पिछला देखा होगा तो उसमें समझ में आ जाता होगा कि किस टाइप का वर्क है ना। और क्या है, अपना जो सर्विस है वो क्या है, ज़्यादा जगह पे नहीं है। अभी तो फ़िलहाल अपन सिर्फ जगदलपुर में ही कर रहे हैं, है ना। लेकिन आप लोग सपोर्ट करो, आप लोग सपोर्ट करोगे तो अपन, आप जिधर रहते हो उधर भी अपना सर्विस पहुँच जाएगा, है ना। भाई बिना सपोर्ट के तो कुछ होता नहीं है, पता ही है। तो देखो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, है ना। और देख सकते हो ये सेलेरियो है जो कि काफ़ी ही गंदा था, हमने पूरा क्लीन कर दिया है। वैसे ही इस इनोवा का भी कंडीशन था ऐसे ही कुछ, है ना। ये इनोवा 2014 मॉडल है मेरे ख्याल से, और भैया बहुत संभाल के रखे थे इसको। देखो पूरा ही हम डिटेल से साफ़ कर दिए थे, लेकिन क्या है रात होने की वजह से अपन इसका ज़्यादा वीडियो और फ़ोटो नहीं निकाल पाए थे। इंजन इंजन भी सब क्लीन हो गया था इसका ऐसे तो। और भी बहुत सारा है हम्म, अपन ने इस पर डाला हुआ है। और यार मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर जैसे आप कभी वॉशिंग करवाते हो, है ना, तो वो जो कपड़ा यूज़ करते हैं उस पर कभी भी ध्यान दिया करो कि तेरी कार्ड या फिर वो जो अपना क्या कहेंगे उसको, तेरी कार्ड बोलते हैं, और दूसरे सब भाषा में क्या बोलते हैं नहीं पता भाई। वो जो होता है ना उससे बहुत ज़्यादा सोल मार्क्स आते हैं <clears throat> गाड़ी के ऊपर, अगर उससे आप शैम्पू अप्लाई करते हो तो। तो कभी भी वॉशिंग करवाते हैं तो माइक्रोफाइबर कपड़ा ही यूज़ करने बोलना <clears throat> क्योंकि पहले तो नहीं था माइक्रोफाइबर, था भी होगा तो लोगों को उतना पता नहीं था होगा, लेकिन जब से आया है अपन तो उसको ही यूज़ करते हैं क्योंकि उसका जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी अच्छा है और सही तरीके से अप्लाई भी कर सकते हैं अपन शैम्पू। और गाड़ी को पोंछते समय भी ना वो बहुत ही अच्छे से पानी को सोख लेता है बाकी कपड़ों के मुकाबले। और इसलिए हम भी आपको रिकमेंड करेंगे कि माइक्रोफाइबर ही यूज़ करो, चाहे आप पोंछने में यूज़ करो या फिर गाड़ी को वॉश करने में, है ना। तो आपका जो गाड़ी का जो शाइनिंग है ना वो लंबे समय तक रहेगा। और हम तो ये कहते हैं हमारे कस्टमर से कि देखो अगर आप हमसे कंटिन्यूसली काम करवाएंगे तो आपके गाड़ी का शाइनिंग रहेगा। एटलीस्ट अगर साल भर रहता है नॉर्मल वॉशिंग से तो हमारे वॉशिंग से कम से कम ढाई या तीन साल तक शाइनिंग रहेगा भाई। इतना तो डिफरेंस समझ में आता है, क्योंकि आप किसी भी ब्लैक कार या फिर बाइक को देखना, उस पर देखना, जैसे कि शोरूम से आप लाओगे और एक बार बस ना सादा कपड़ा से पोंछ देना, बस एक ही बार पोंछने पर ना भाई वो पूरा उसमें सोल मार्क्स आ जाएंगे, क्योंकि इतना वो ज़्यादा वो ब्लैक जो होता है ना इतना ज़्यादा लाइट को अब्जॉर्ब करता है। अपन माइनर सा उसमें जो सोल मार्क्स भी आएगा ना एकदम बाल के, बाल से भी पतला अगर सोल मार्क्स आएगा ना तो दिखने लगेगा उसमें। वाइट और बाकी जो लाइट कलर होता है उन सब में ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ब्लैक के साथ ऐसा है, इसलिए ब्लैक को बहुत ज़्यादा मेंटेन करके रखना पड़ता है। तो अगर आपके पास ब्लैक वाला कार है तो बाइक भी होगा तो भी उसको प्रॉपर सही तरीके से वॉशिंग करवाना है और सही सर्विस सेंटर में लेके जाना है भाई। कहीं पर भी अपन जाते हैं तो कई लोग लापरवाह तरीके से करते हैं काम और कई लोग जिम्मेदार होके काम करते हैं। देखा हूँ मैं अपने जगदलपुर में भी कहीं दो तीन जगह है जहाँ पर काम थोड़ा सही से होता है। परफेक्ट नहीं बोलूँगा मैं, पर थोड़ा सही से ज़रूर होता है बाकी के मुकाबले। मैं यहाँ किसी को प्रमोट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बस ये बोल रहा हूँ कि अच्छा काम करते हैं, क्योंकि भाई मैं देखा हूँ वहाँ पर कि इस तरीके का काम होता है। बाकी अपन तो करते ही हैं, है ना। और ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का यहाँ तक बने रहने के लिए। और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, ठीक है। और यार इसमें ना दो तीन, दो तीन नहीं, दो कार ऐसे होंगे जिनको हमने प्रॉपर तरीके से नहीं उसको, तीन, सॉरी तीन कार है, क्योंकि उसमें दिक्कत क्या था ना कि जो कार हमने वॉश किया ना वो मेरे ख्याल से कम से कम तीन चार महीने से ना वो सर्विस सेंटर में वॉश नहीं हुआ। इस वजह से क्या है उनके टायर में मिट्टी ज़्यादा जम गए तो भाई इतना कितने भी ब्रश मार लो वो फिर वो क्लीन नहीं होता है बराबर से, वो लाल रह ही जाता है थोड़ा सा ब्रश मारने के बावजूद भी। आपने देखा होगा पीछे एक सिल्वर एक्सयूवी था और एक वाइट कलर का काइगर था। अच्छा हाँ वो दोनों था, वो दोनों में क्या थोड़ा सा वो प्रॉब्लम आया था। बाकी तो हर गाड़ी का जो टायर होता है वो भाई वो पूरा ही ऐसा लगेगा शोरूम का टायर नया फिट कर दिए हैं, ऐसे क्लीन हो जाता है। बाकी दिक्कत यही है जो गाड़ी प्रॉपर वॉशिंग नहीं करवाते ना तो उसमें थोड़ा सा मेहनत लगता है। ठीक है, अपन तो करेंगे ही, उसी चीज़ के लिए अपन ने ये काम शुरू किया है, है ना। कंटिन्यूसली करते रहेंगे तो सब साइन आ जाएगा। और एक अपन ने फॉर्चूनर का टायर जो है ना उसको क्लीन नहीं कर पाए थे, मतलब अपन ने पूरा ब्रश उसमें मारा भाई, फिर भी वो टायर ही साफ नहीं हुआ, पॉलिश मारने के बावजूद भी रेड रेड दिख रहा है। तो वो सब गाड़ियाँ क्या हैं, अगर मान के चलो दोबारा तिबारा आते हैं हमारे पास सर्विस के लिए ना, तो उसके बाद तो पूरा ही ब्लैक कर देंगे दोस्त उसको, है ना। और बाकायदा वीडियो भी बना के डाल दूँगा मैं कि देखो भाई पूरा ही क्लीन हो गया है, है ना। बाकी सभी गाड़ियाँ जब होती है तो फिर वो भी हो जाएंगी, पर वही है उसको सर्विस मिलना चाहिए दो तीन टाइम से प्रॉपर, तो क्या है वो भी क्लीन हो जाएगा। चलो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का वीडियो में बने रहने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।